मद्रप्रदेश के विधानसवाद शीतकारिन सत्र की जिसका आज दूसरा दन है और ये दिन हंगामेदार हो सकता है क्योंकि आपको बता दे शीतकारिन सत्र का दूसरा दन है आज वित्मंत्री सप्लिमेंटरी बजट पेश करेंगे साथी कई महत्पूर्ण विधयक आज पेश किये जाएंगे हालकि OBC आरक्षन का मुद्धा भी आज गूसा हुआ सुनाई देगा OBC आरक्षन को लेकर सरकार और विपक्ष आमने सामने हो गए हैं ठन गई है कॉंग्रस इस मुद्धे पर सिगन प्रस्ताव लेकर आएगी तो धान सवाके शीत कालिन सत्र का दूसरा देन हंगामेदार ये दिन रह सकता है वित्मंत्री सप्लिमेंटरी बजट पेश करेंगे कई महत्पूर्ण विधयक आज पेश किये जाएंगे साथी OBC आरक्षन का मुद्धा भी आसदन में सुनाई देगा और वहीं दूसी तरफ पूर्वसीयम कमलनात ने OBC आरक्षन को लेकर एक महत्पूर्ण बैठक बुलाई है साधन की कारेवाही से पहले ये बैठक बुलाई गई है साड़े दस बजे विधान सभा में एक बैठक होगी जिसमें सभी कॉंग्रस विधायक शामिल होगे तो OBC आरक्षन को लेकर PCC चीफ कमलनात ने महत्पूर्ण बैठक बुलाई है सुबह साड़े दस बजे विधान सभा में एक बैठक होगी साधन की कारेवाई शिरू होने से पहले कॉंग्रस की सभी विधायक इस बैठक में शामिल होगे जिसमें OBC आरक्षन को लेकर चर्चा की जाएगी और चली विसार से हम जानकारी ले ले लेते हैं समवाद दाता अकर्शर्मा करोख करेंगे लाइव हमारे साथ जुड़े हुए हैं अकर्श मैं चाहूंगी क्या वधान सभा की कारेवाई को लेकर भी जानकारी दीजे इसके साथ इस बैठक से जुड़ी जानकारी भी क्योंकि ओबी से आरक्षन के मुद्दे को लेकर सरकार और विपक शामने सामने हैं कल मुख्यमंत्री ने एक महत्पूर बैठक विदिक सलाकारों के साथ ली और आज सदन की कारेवाई से पहले पी-सी-सी चीफ कमलनास सभी कॉंग्रस उधायकों के साथ इस मुद्दे पर बैठक करने वाले हैं जी जाया आज का सीदकालीन जो सत्र का दूसरा दिन है काफी हंगामिदार रहने की पूरी संभावना है यदि मैं पहले पूरी सत्र की बात करूँ तो सबसे पहले आज सत्र में जो अनुपूरक बजट है वो पास किया जाएगा उसके बाद जो पांच बदेहक हैं जो पत्थरवाजों के खिलाप हो जो लोग धरना परदाशन करते हैं और सरकारी संपत्ती उसमें छती ग्रेश्ट होती है निजी संपत्ती छती ग्रेश्ट होती है उसको लेकर मदपरदेश सरकारी कानून लेकर आने वाली है और इशी के साथ चार और कानून हैं टोटल पाँच आज जो बधेक हो उनको पास किया जाएगा इसके बाद जो है इस्थखन परस्ताव हमने देखा था कि कल मंतरणा समीती की जब बैठक हुई थी तो इस पर सहमती बनी थी कि पाँचों दिन जो है सुचार रूप से बधान के अलाबा यही कारण है कि हम देखेंगे जैसे अनुपूरक बजट पास होगा और पांचों बधेक पास किया जाएंगो उसके बाद इस्थखन प्रस्ताव कांग्रेश लाकर अन्यमुद्दों को छोड़कर सिर्फ OBC पर बात करना चाहेगी और इसी को लेकर दोनों ही पा कारक्षन जो है सुप्रीम कोट ने फैसला बदल दिया वही का बीजीपी का कहना है कि कांग्रेश जो है ओविशी वाले मामले जब पंचाज चुनाओं का मामला कोट में लेके गई यही कारण है कि OBC का आरक्षन जो है वह नरस्थ हो गया आज दोनों ही पार्टी एक दूस सबा सत्र शुरू होने से पहले एक एहम बैठक बुलाई है जहां जिसमें तमाम पूर बधायक जो बधायक हैं उनको बलाकर बैठक की जाएगी उनसे चर्चा की जाएगी उनने टिप्स दिये जाएंगे कि किस तरीके से किस रणनीती के साथ हमें बधान सबाम उतरना और क कुलार आज इसी मुद्धे को लेकर सदन में हंगामा भी देखने को मिल सकता है फलाल धनेवाद आपका आकर जानकारी के लिए तो सदन विधानसवा के शीतकाली सदरकाय दूसरा दिन है और इस कारिवाई से पहले सुभा साड़े दस बजे पीसेसी चीफ कमलनाद ने उब